तो भाईयों बहनों देवियों सज्जनों सुबा के शुरुवात हो चुकी है और एक्चुली दोपैर के शुरुवात हो चुकी है और आप लोग सोच रहे हैं कि हम यू कहां चले जा रहे हैं तो आज का व्लॉग के शुरुवात हम यहीं से करने वाले हैं और टाइटल से तो आपको पता चल गया हम कहां हैं और कहां जा रहे हैं लेकिन आगे की जो खुब सूर्ती है वो अभी हम आपको दिखाएंगे क्योंकि भाई साब हम आए हैं मानसून में एक रास्ता इधर से जाता है जो कि सीधे खड़ी चट्टानों पर उतारता है एक रास्ता यह है जो बड़ी प्यार असा न जारा देता है सारे भीया लोग उपर से आ रहे हैं नीचे हमें जाना है यहां से नीचे हमारे दिलिब बिया काफी उपर से नीचे आते तक व्लॉग कर रहे हैं इतना ज्यादा मतलब बस्तर को इंजॉय कर रहे हैं कैसा मैसूस कर रहे हैं अरे भाईया मेरे पास बतायना सब्द ही नहीं है अब घर जाओंगा ऑबर वोईस में कुछ सब्द उधार लूँगा और उसके बाद देखिएगा कि क्या मिला है मुझे क्या बाद क्या बाद क्या बाद तो फिलहाल हम लोग नीचे उतर ही रहे हैं और वाटरफॉल के पास आ चुके हैं ऐसा लग रहा है क्योंकि आवाद जो है काफी जादा तेज हो चुकी है सज्जनों देखिए कितना शांदा चंगल मतलब यार खुबसूरती जो होती है ऐसे ही कुछ चलने के बाद होती है निकलने के बाद होती है कहीं से अभी जितना तेजी से नीचे उतर रहे हैं वापीस आते हुए भाई साब उतनी ही लगने वाली है समझ रहे हैं चलिए वाटरफॉल का पहला लुक हम आपको आप लोगों को नजार आ रहा होगा सामने से पानी और अभी हम नीचे उतर रहे हैं चारो तरफ परहाडी है आगे चल करके वाटरफॉल के पास सलते हैं दर असल लास्ट नाइम हुआ यह था कि हम यहां से नीचे और वहां से उपर चड़ गए उसके बाद पीर हम रास्ता लेकिन रास्ता मिलना तो से रहा बाद में हमारे सब्स्राइबर भाईयों ने मुझे कमेंट हर के बताया बिया उपर नहीं चाओना तो वापिस नीचे उत्रे वहां से ही राइट साइड पे रास्ता तो आज हम उसी रास्ते से आगे बढ़ेंगे और आप लोगों वहां त उस नजारे आए यहां पर और वो है वाटरफॉर काफी खुबसूरत खुबसूरत जिल्ली पन्ने पत्ते पड़े हुए यहां पर बहुत अच्छा लग रहा है इन सब को देख करके अबसकाती अच्छी जड़ी बूठिया भी है यहां पर बस पहचान होना कि यह चीजों का उसके बाद पाफ कुछ भी कर से चलिए अभी नीचे चलता और हमें जाना है नीचे इस जगा से बाइस यह उपर वहीं व्यूपॉइंट है अब ट्रेक जो हो और आम से स्टार्ट हो चुकी है पहला विकेट गिरने ही वाला था देख सकते हैं आप दीमे धीमे से जंगल पर हम विच्रण करते हुए बहुती शांती का अनुभव होता हुआ क्यों अभी लाश्वाइट अब परमानंद की यहां पर क्राथ्ती होती हुए आज का वीडियो भी काफी ज्यादा रही होने वाला है ज्यादा एस्पेक्टिशन मत लगाईएगा थोड़े से सीनेमेटिक्स मिलेंगे आपको बट्रॉफ फूटेजिस होंगे और मुझे ऐसा लगने लगाए कि जहां पर अभी हम खड़े थे उचाई पर वहां से हमें राइट जाना है मतलब हम उस पहार को गोल घुम रहे हैं फेरे लगा रहे हैं और यहां पर हम लीट करते हुए रास्ता तो बड़ा अच्छा बना दिया है यहां यहां पर जा रहे हैं अमर बड़को लादा सर्वान रहे हैं अमे पर जा रहे हैं और जाथा कि मैंने कहा कि हम उस पहार को लांख कर आ रहे हैं मतलब उसके फेरे ले रहे हैं और मेरा कहना सही था भाई साप खुली जगह थोड़ी सी सिगनल सच्छे आ रहे हैं क्योंकि आगे से पानी की आवाज आ रही है क्या बात मुझे लगता है यहां पर कहीं पर पान पानी गिर रहा है हमें अब सबसे पहले नदी ढूननी होगी फिर नदी के किनारे किनारे हम आगे बढ़ेंगे पानी का पहला नजारा इस जगह पर क्या बात है नीन पूरा हो गया है यहां से अभी निखा गया है यह बजाना होगा यहां के जर्मी हम यहीं समाप्त करते हैं अब हम यहां से चलेंगे उपर काफी सही नजारे आ रहे हैं वाटर फॉर के कैसा लग रहा है एक बार कमेंड करके जरूर बजाईए यहां से अब उस तरब जा सकते थे जहां से उसका बहुत सही वियो आता लेकिन पानी यहां पर ज पॉल दिखा रहे हैं है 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 इसा पहुंच गाया हम वापिस से इस स्टेश वाली दोगा पर बहुत अब काफी अल्टिमेट यहां काफी ज्यादा थक गए है है यहीं मज़ा आ गया है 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 वन शॉट कोई भी नहीं रूटे आ उपर की और बढ़ते हुए है सेहरे के हाउब आउड चुके हैं हागान बहुत ज्यादा हो रही है अगला अपडेट कुछ जूर के बाद देते हैं बहुत ही प्यारा वाटरफॉल एक बडर जरूर आईए देखो चत्ति दुर्ट को पेज पर फॉलो फर लीजिए इंस्ताग्राम पे उसके तुरू आप इन सब जगहें पे घहुम सकते हैं जाएए कॉन्टेक्ट करिए बिल्कुल अपने गर की बात है अपने गर की बात है कसा लगा और आपके उमें बता देंगे जरा से एक्सपीरेंस हैर कीजिए तबाही एक्सपीरियंस येस आथ पर तिस्टीना सब कुछ बोल रहे हैं तब कुछ कुछ बोल रही है हुआ है आपका experience बताये अब अब इस बसक्राइब अकलपनी है फिककड मजा आरहा फिककड ठगए उसको मस होगी यार इसना चड़ानी देख रहे है So yes, we have reached finally अजली आवे बाइसाओ